हमारी धरती पर ऐसी बहुत सी जिंदगियाँ हैं जिनके बीच अक्सर जंग छिड़ी रहती है। तभी सबसे शातिर और जानलेवा जानवर भी धरती पर अपने आप को जिंदा रख पाने में कामयाब हो पाता है। दुनिया में अगर सबसे ज़्यादा जानलेवा और सबसे ज़्यादा इज्जत पाने वाला जानवर अगर कोई है तो वह है केवल Tiger. Tiger के बारे में जितना आप जानेंगे उतना ही कम होगा। इस video me ham आपको बताने वाले हैं कि Tiger इतना ताकतवर और जानलेवा जानवर होने के बावजूद भी उसे जंगल में अपने आप को जिंदा रखने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है और ऐसे कौन से facts हैं और खूबियां उनमें पाई जाती हैं जिसके चलते उसे इतनी ज़्यादा इज्जत दी जाती है। तो video को अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें। है, जबकि उसके शरीर पर पाई जाने वाली स्ट्रेंथ्स बहुत ही बेहतरीन होती हैं, पर अब वह ओरिजिनल इलाके से मात्र छियानवे प्रतिशत कम इलाके में ही बचे हुए हैं, जबकि पहले उनका इलाका पूरे कॉन्टिनेंट में फैला हुआ था। हालांकि उसे कल्चरल असर ने पूरी दुनिया में आइकॉन बना दिया है, पर उसकी खूबसूरती उसके लिए वरदान और श्राप दोनों साबित हुई हैं। Tiger अकेले शिकार करने वाला जानवर है और वो भी काफ़ी लंबे चौड़े इलाके में। Tiger का आकार इतना बड़ा होने के बावजूद भी वो बिना निशाने छोड़े जंगल में से गायब भी हो जाता है, क्योंकि ये घात लगाकर शिकार करने वाला जानवर है। शिकार को पता चले बिना ही ये उसके बहुत करीब पहुंच जाते हैं ताकि ये एक ही बार में शिकार का काम तमाम कर सकें। इस शानदार Tiger की केवल छह प्रजातियां ही एशिया के जंगलों में बची हुई हैं। वैसे तो बाघों की नौ प्रजातियां थीं, जिसमें से तीन विलुप्त हो चुकी हैं और जो छह प्रजातियां बची हुई हैं वो हैं बंगाल Tiger, साइबेरियन Tiger जिसे अमूर नाम के Tiger से भी जाना जाता है, उसके बाद सुमात्रन, इंडो चाइनीज, मलेशियन और चाइनीज Tiger. इन सभी प्रजातियों में सबसे बड़ा साइबेरियन Tiger माना जाता है, जिनमें से एक वयस्क साइबेरियन Tiger का वजन लगभग तीन सौ किलो से भी अधिक हो सकता है। अगर एक साइबेरियन Tiger के आकार की तुलना जंगल के राजा शेर से करें तो ये जानकर हर कोई सोच में पड़ जाएगा कि बाघ जंगल के राजा से थोड़ा नहीं बल्कि बहुत बड़ा होता है। एक वयस्क नर शेर आमतौर पर एक सौ नब्बे किलो के आसपास का हो सकता है, जबकि एक वयस्क साइबेरियन Tiger एक लायन से दो गुने से भी ज्यादा बड़ा हो सकता है। Tiger की खूबसूरती शिकारियों के लिए बहुत बड़ी कीमत बना देती है, क्योंकि मरा हुआ बाघ काले बाजार में बहुत ही अच्छी खासी कीमतों पर बिकता है। Tiger बहुत ही तेजी से कम हो रहे हैं, इसके बावजूद भी ये काला धंधा अभी तक चल रहा है और इस शानदार जानवर की जंगल में जिंदा रहने की कोशिश पर काले शाये की तरह मंडराता रहता है। इसके बावजूद भी सबसे बड़ी बिग कैट सर्वाइव कर रही है। ये अकेले शिकार करते हैं और अपने इलाके के मामले में बहुत गुस्सैल भी होते हैं।
और अपने इलाके के हर कीमत पर दुश्मनों से बचा कर रखते हैं। ज़्यादातर ये अपने गंध का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें यूरिन का इस्तेमाल होता है और यूरिन की गंध लगभग 40 से 50 दिनों तक आती रहती है। Tiger जंगल की किसी भी जगह पर जब निशान छोड़ते हैं तो वे अपने सेंट ग्लैंड्स की मदद से कम्युनिकेट करते हैं। हर Tiger के अलग और अनोखे सेंट ग्लैंड्स होते हैं, जिनकी मदद से वे दूसरे बाघों को पहचान लेते हैं। ये ग्लैंड्स Tiger के पूरे शरीर पर मौजूद होते हैं। अंगूठे से लेकर पूंछ, सिरे, चेहरे और पिछवाड़े तक Tiger अलग अलग मौसम इलाके में भी रहते हैं। ये ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट में भी पाए जाते हैं और साउथ ईस्ट एशिया के उष्ण भरे जंगलों में भी पाए जाते हैं और उत्तर में जाने पर ये साइबेरिया के जंगलों में भी रहते हैं, जहां किसी जानवर के लिए ठंड का सामना करना बिल्कुल भी आसान नहीं होता है। ऐसे कई प्रकार के इलाकों में रहने के लिए उन्हें कई प्रकार के अलग अलग एनवायरनमेंट के हिसाब से भी ढाल लिया है। इसकी शुरुआत आसानी से उनकी दिखावट से हो जाती है, यानी कि सबसे अलग लाल और नारंगी रंग का फर जिसमें कि लकीरें होती हैं। ये लकीरें उसे किसी भी इलाके में ढंग से छिपने की मदद करते हैं। जब Tiger झाड़ियों के बीच में होता है तब सूरज की किरणें उसके फर से टकराकर उसके शरीर के आकार को झिलमिला कर देती हैं, जिसके चलते Tiger जंगल में बिना किसी को नजर आए आसानी से घूम सकते हैं। जब Tiger शिकार करने के लिए अपनी दूसरी खासियत का इस्तेमाल करता है तब उसका धारीदार फर और स्किन धुंधली पड़ जाती है। इतना भारी भरकम होने के बावजूद भी Tiger बहुत ही तेज और फुर्तीला होता है और करीब पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से दौड़ सकता है। ये रफ्तार किसी भी Tiger के लिए शिकार करने में काम आती है। इसके बावजूद भी वो धीरे धीरे शिकार के करीब इसके बावजूद भी वो धीरे धीरे शिकार के बहुत करीब पहुंच जाता है। हालांकि वो शिकार के करीब बहुत धीरे धीरे पहुंचता है, लेकिन जब शिकार पर हमला करने की बारी आती है तब वो हमला इतना जोरदार होता है कि शिकार को संभलने का मौका तक नहीं मिलता है। Tiger का और एक एडेप्टेशन पानी से जुड़ा हुआ है जो कि बाकी सभी बिग कैट से अलग होता है। वो पानी से बचने की कोशिश कभी नहीं करता, बल्कि पानी में शिकार के लिए ही नहीं जाता, बल्कि खुद को ठंडा रखने के लिए भी और मस्ती करने के लिए भी पानी में जाता है। वे न केवल शानदार तैराक होते हैं, बल्कि वे बड़ी से बड़ी नदियां भी आसानी से पार कर लेते हैं। बाघ ने अपने आप को खारे पानी में रहने के लिए भी ढाल लिया है और ये काबिलियत बांग्लादेश और भारत के सीमा में मौजूद सुंदरबन के जंगलों में रहने वाले रॉयल बंगाल Tiger में देखने को मिलती है। सुंदरबन मैंग्रोव इकोसिस्टम को अपना घर बनाने वाले बाघों को खारे पानी का सामना हमेशा करना पड़ता है। सुंदरबन दुनिया का सबसे बड़ा मैंग्रोव सिस्टम है, जहां पानी और टापुओं की भूल भुलैया है। सुंदरबन ही एक ऐसी जगह है जहां Tiger सबसे ज्यादा इंसानों पर ही हमला करता है, लेकिन ये अब तक किसी ने साबित नहीं किया है कि सुंदरबन के Tiger ऐसा क्यों करते हैं।
आमतौर पर Tiger इंसानों से बचते हैं, उन्हें इंसानों का नहीं बल्कि जानवरों का शिकार करना बहुत पसंद होता है, जैसे सभी तरह के हिरन, वार्थॉग, वाइल्ड गॉट और बफेलो। और इनके इलाके में पाए जाने वाले सभी जानवर Tiger ज्यादातर रात में शिकार करते हैं और Tiger की ये काबिलियत भी बहुत बेहतरीन होती है, क्योंकि उनकी आंखों में कॉर्न के मुकाबले ज्यादा रॉड्स होते हैं। रॉड्स का काम होता है परछाई की पहचान करना, जबकि कॉर्न रंगों की पहचान करने के लिए होते हैं। इसका सीधा सा मतलब होता है कि Tiger रात में बहुत ही अच्छे से देख पाते हैं। रात के अंधेरे में हिलती हुई परछाई को देख पाना इनके लिए बहुत आसान होता है। इंसान के मुकाबले बाघों की नज़र रात में छह गुना ज्यादा अच्छी होती है। एक बार शिकार कर लेने के बाद Tiger एक ही बार में 25 किलो तक का मांस आराम से खा सकते हैं, लेकिन सिचुएशन पर डिपेंड करता है कि उन्हें कितना खाना खाना है। बाकी बचा हुआ शिकार वे पेड़ पत्तियों और मिट्टी से ढककर छिपा देते हैं। उसके बाद दोबारा भूख लगने पर वे वापस छिपाए गए शिकार के पास लौटते हैं और उसे भी आसानी से खा लेते हैं। Tiger की इस अनोखी सर्वाइवल स्ट्रेटजी ने उसे इकोसिस्टम का बादशाह बना दिया है। शांत और हौसले वाला ये शिकारी जानवर कई मायनों में एक बेहतरीन कैट भी है। तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? पसंद आए इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल facts creatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।